हरे कृष्णा। तो जो जो भक्त लोग काफ़ी साल से भक्ति का प्रैक्टिस कर रहे हैं, जप कर रहे हैं, मंदिर का सेवा कर रहे हैं, तो कुछ समय के बाद ये प्रश्न आ जाएगा कि हमारा जो साधना है और सेवा है उसको समतुल, उसको संतुलन, उसको बैलेंस कैसे करने का। तो खास करके हम देखेंगे, हमको समझ आते कि साधना हम क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारा खुद को शुद्धिकरण करने के लिए और कुछ प्राप्त करने के लिए। क्या प्राप्त करना है? वही सेवा है। क्योंकि साधना जैसे नाम स्मरण, हम लोग हरे कृष्णा महामंत्र का जप कर रहे हैं रोज, इसका उद्देश्य क्या है? हम लोग प्रार्थना कर रहे हैं भगवान को, हे श्रीमती राधा रानी, कृपा करके मुझे भगवान श्री कृष्ण का का सेवा में लागू कीजिए, हाँ, मुझे भगवान श्री कृष्ण का सेवा में एंगेज कीजिए। क्योंकि मतलब साधना जो है उसका फल सेवा है, और सेवा जो है उसका जो मूल है साधना को केवल साधना करने से वो सेवा नहीं करेंगे कुछ मतलब नहीं है। और साथ साथ में अगर समझो कोई केवल सेवा ही कर रहे और साधना नहीं कर रहे बिल्कुल, तो वो भी कुछ मतलब नहीं है। सो सेवा फिर क्या है? सेवा मतलब जो भी हम कर रहे कृष्ण का आनंद के लिए, क्योंकि अगर हम भगवान का सेवा नहीं करेंगे तो निश्चित हम लोग का खुद का सेवा करेंगे। हाँ, जैसे हम लोग इंद्रिय भोग करते हैं, हाँ, इसके कारण हमको सेवा करना ताकि हमारा जो इंद्रियों हैं वो शुद्ध हो जाते हैं। तो उदाहरण जैसे कि हमको कुछ सुंदर चीज़ देखने का इच्छा है तो कोई पिक्चर देखेगा, सिनेमा जाएंगे, थिएटर जाएंगे, ये सब चीज़ जाएंगे, क्योंकि कुछ इच्छा है देखने के लिए, आंख के लिए कुछ एंजॉयमेंट चाहिए, तो ये आंख का सेवा हो गया, आंख का सेवन हो गया। तो उल्टा हमको क्या करना चाहिए था? भगवान का सुंदर दर्शन देखो, भगवान का कथा लीला के बारे में, भगवान का गुणगान के बारे में वो सुनेंगे, तो जितना भी हमारा इंद्रिय है, जो आंख है, कान है, त्वच है, वो सारी चीज़ जो है भगवान का सेवा में लागू हो जाता है। अगर हमको कुछ भूख लग रही, कुछ खाना इच्छा है, खाना खाने का इच्छा है, तो जो चीज़ हम बनते हैं वो खुद के लिए, वो तो इंद्रिय भोग हो जाते हैं, लेकिन हम कृष्ण के लिए बनाते हैं, कृष्ण का संतुष्टि देने के लिए। उसके बाद हम उसका महाप्रसाद के रूप में हम ग्रहण करते हैं, तो हमको भी संतुष्टि मिलेगा। तो इस प्रकार का ये बोलते सेवा है। खास करके भगवान का नाम, गुण, लीला को हर जगह चार तरफ दुनिया को फैलाने के लिए यही सबसे बड़ा महत्व सेवा है। ओके, तो अलग-अलग प्रकार कर सकते हैं कि भगवान के बारे में हम प्रचार कर सकते हैं, हरिनाम फैलाएंगे, हरिनाम संकीर्तन करेंगे, भगवान का पुस्तक वितरण, भगवद गीता का वितरण हो सकते हैं, अलग-अलग प्रकार का सेवा हो सके मंदिर में या कहीं पे भी आपका सेंटर में जहाँ है। क्योंकि जीवात्मा का स्वभाव है ये कि बिना सेवा हम गपचुप एक जगह पे बैठ नहीं सकते, कुछ ना कुछ हम करना ही है। तो मतलब अगर अगर भगवान का सेवा नहीं करेंगे तो हम हम किसी और का सेवा करेंगे, नहीं तो खुद का इंद्रिय का सेवा करेंगे। तो इसलिए सेवा तो है ही है, और साथ साथ में साधना वो बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप अच्छा साधना करेंगे तब हम अच्छा सेवा कर पाया। अभी अभी हम वापस जाएंगे प्रश्न जो है, तो प्रश्न है जो भक्त हैं जो सोलह माला रोज जप करते हैं, मतलब वो प्रार्थना करे भगवान मुझे सेवा दो, मुझे सेवा दो, और साथ साथ में कभी कभी सेवा भी बहुत है कि टाइम ही नहीं जप करने के लिए, तो ऐसा नहीं होना चाहिए। तो क्या कर सकते हैं हमको, पहले चीज़ हमेशा कल का जप जो है आज का प्लानिंग होना चाहिए। तो आज से ही हम प्लान करना चाहिए कि कल का दिन मैंने क्या क्या सेवा है, तो सुबह मुझे शायद जल्दी उठना पड़ेगा या मुझे प्रायोरिटाइज करना पड़ेगा, पहले ये करो पहले ये करो, फिर टाइम देना पड़ेगा दिन में जब भी हम जप कर सकते हो, मेन है। और साथ साथ में अगर हम आ, बाद में सेवा भी करेंगे तो अच्छा मूड के साथ करेंगे। सो लेकिन कभी कभी फिर भी समझो कुछ इमरजेंसी आ जाते हैं, जैसे हम लोग मंदिर में रहते हैं, कभी कभी इमरजेंसी आते है, कोई नहीं है तो बुलाएंगे हमको, आ जाओ सेवा के लिए, है ना। तो ये जो कभी कभी चीज़ होते हैं ना, ये चलेगा, मतलब एडजस्ट करना पड़ेगा हमको। क्योंकि सोचो हम भगवान को प्रार्थना कर रहे हैं कि भगवान मुझे सेवा में लगाओ, सेवा में लगाओ, सेवा में लगाओ, और अगर सेवा आया और हम बोले अरे क्यों आया सेवा, क्यों मुझे लगा दिया, नहीं चाहिए मुझे सेवा, तो ये गड़बड़ हो जाते हैं ना। तो हमारा साधना और सेवा ना, सेवा मैच नहीं होते। जितना हो सकते हमको प्लान करना चाहिए। और बाकी लोग जो हैं, जो शायद आपको लग रहा है कि मैं सेवा नहीं कर पाया, तो आइए मंदिर में। हमारा मंदिर में हर रविवार में प्रोग्राम होते हैं, हर उत्सव में बहुत अनेक अनेक मौका है सेवा करने के लिए। क्योंकि जब तक हमको सेवा नहीं करते तो आनंद या रुचि नहीं आएगा। फिर वो साधना जो है एक प्रकार के सड़क जाते जैसे हैं, क्योंकि वो बंद हो जाते हैं। तो साधना अगर ग्रो करना, साधना का और उत्साह और टेस्ट चाहिए नाम जप में, तो थोड़ा बहुत सेवा भी करने चाहिए। तो ये दोनों आ, हम बोल सकते कि इंटरडिपेंडेंट है। ये साधना और सेवा दोनों ज़रूरी हैं। ये करेंगे से ये होते, ये करेंगे से ये होते, ये दोनों इंटरडिपेंडेंट है, परस्परावलंबी हैं, या हिंदी में कहते अन्योन्याश्रित हैं। ओके, तो ये दोनों बहुत ही इम्पोर्टेंट है, साधना और सेवा। हरे कृष्णा। सो मैं जस्ट लास्ट कहना चाहता हूँ कि जितना हो सकते आपका दिन में प्लान कीजिए कि क्या क्या सेवा है, क्या क्या मुझे करना पड़ता है, क्या क्या मुझे करना चाहिए, तो ऐसा समझ आते। और जितना हो सकते सुबह सुबह ही दिन में हमारा जो साधना है, कितना नाम कितना जप माला हमको करना वो, वो सब सुबह ही कंप्लीट कीजिए। हाँ, सुबह ही कंप्लीट करेंगे तो पूरा दिन है, शांति है, हम टेंशन नहीं आएगा, हम जितना भी सेवा आएगा अच्छे से हम प्लान कर सकते हैं, क्योंकि 24 घंटा सेवा करने का असंभव है। तो थोड़ा बहुत हम करेंगे जितना हमको नरिश हो जाता है। किसी को ओवरबर्डन भी फील नहीं होना चाहिए, ऐसा पक गया का फीलिंग नहीं होना चाहिए। तो मतलब सेवा ज़्यादा हो गया, साधना इतना नहीं है। अगर सेवा भाव को निर्माण करना तो ज़्यादा साधना चाहिए, बराबर। और केवल कोई साधना पूरा 24 घंटा साधना कर रहे हैं और सेवा ही नहीं कर रहे तो ये गड़बड़ हो जाए, उसका प्रैक्टिस नहीं होता है। सो इस तरह से प्लानिंग है, बहुत आवश्यकता है। और शायद कुछ कुछ चीज़ हमको एक काउंसलर या कोई मेंटर चाहिए जहाँ वो बोल सकते हैं हमको कि आप ये थोड़ा कम करो, ये ज़्यादा करो, या कैसे बैलेंस करने का। हरे कृष्णा।